So hello guys, welcome to my channel. तो गाइस आज हम देखेंगे bitwise operator के बारे में। तो bitwise operator के बारे में हम इस वीडियो में बेसिक देखेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम उसको अप्लाई करके देखेंगे कि क्या हमारा होता है। तो अब ये देखिए, जैसे ये ट्वेल्व है, ट्वेल्व को तो बाइनरी नंबर में कंप्यूटर समझ जाएगा, कंपाइलर की हेल्प से कन्वर्ट कर लेगा उसे। मगर जब बात आती है प्लस माइनस की, तो प्लस माइनस में हमारे को दिक्कत आती है। तो हम इसके लिए क्या करते हैं, अब इसके लिए हमारे पास आता है bitwise operator में। अब हमारे नंबर के आगे प्लस माइनस लिखा होगा तो कंप्यूटर को कैसे समझेगा with the help of compiler, compiler की हेल्प से कैसे समझेगा कि प्लस माइनस है मतलब क्या है, signed. signed के लिए होता है ना, मैंने signed और अनसाइंड दो चीज़ें पढ़ाई थी आपको। signed मैंने बोला था जब सिग्नेचर करोगे आप किसमें, चेक के ऊपर, तो क्या कि उसके पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है, ये मैंने आपको बताया था। अनसाइंड है तो अनसाइंड मतलब आपने साइन ही नहीं करा तो नेगेटिव तो कुछ हो ही नहीं सकता, तो वो एक पॉजिटिव ही है, ये बताया था मैंने आपको। तो ये signed जब हमने क्या करा, जब प्लस माइनस लिखा हुआ है, अब नंबर के आगे ट्वेल्व के आगे यहाँ प्लस लिखा है या माइनस लिखा है, ट्वेल्व के आगे माइनस लिखा है, तो अब ये कैसे समझेगा कंपाइलर, तो हमारे को इसी के बारे में पढ़ना है। तो गाइस देखते हैं हम इसे, अब क्या है ये, to represent plus minus number two ways. हमारे पास दो तरीके हैं किसको रिप्रेजेंट करने के लिए, प्लस माइनस को रिप्रेजेंट करने के लिए। अब इसे वन बाय वन देखते हैं। तो फर्स्ट क्या है हमारे पास, फर्स्ट है हमारे पास sign number representation. Sign number की हेल्प से हम रिप्रेजेंट करते हैं, मतलब साइन नंबर क्या, प्लस माइनस को ही साइन बोलते हैं। अब ये फर्स्ट आ गया sign bit. Sign bit, bit की कौन कौन सी होती है, बिट हमारी दो होती है, प्लस माइनस वो जीरो एंड वन, दो बिट होती है। तो ये दो बिट लिख दी। अब जीरो को रिप्रेजेंट करते हैं हम पॉजिटिव के लिए और वन को रिप्रेजेंट करते हैं हम नेगेटिव के लिए। जीरो को रिप्रेजेंट करते हैं पॉजिटिव के लिए और वन को रिप्रेजेंट करते हैं नेगेटिव के लिए। अब आपको इसमें क्या याद रखना है, अब जैसे हम रेंज पढ़ते हैं तो रेंज हमारी क्या होती है, रेंज हमारी स्टार्ट होती है जीरो से। मैंने आपको समझाया था ना, पॉजिटिव के लिए जीरो से स्टार्ट होती है और कहाँ तक जाती है, जहाँ तक हमारी एन माइनस वन तक। तो मतलब क्या है इसमें, इसमें हमने ये पढ़ा ना, स्टार्ट जीरो से हो रही है, जब पॉजिटिव की बात कर रहे हैं तो जीरो, तो ये देखो पॉजिटिव की बात कर रहे हैं तो जीरो, जब नेगेटिव की बात कर रहे हैं तो वन। बस आपको इससे ध्यान हो जाएगा। मैंने आपको तरीका भी बता दिया याद करने का, क्या से कैसे, फिर से बताऊं, फिर से बता देता हूँ, चलो आपको अभी समझ नहीं आया तो एक मिनट वेट।
ये जैसे कि हम बात करते हैं रेंज की, तो रेंज में क्या आता है, रेंज हमारी जीरो से कहाँ तक होती है, जहाँ तक हम लेकर के जाते हैं एन माइनस वन तक। एक स्टार्ट होती है, तो स्टार्ट हमारी जीरो से होती है पॉजिटिव के लिए, तो यहाँ पर पॉजिटिव के लिए जीरो से स्टार्ट होती है, तो साइन पॉजिटिव के लिए जीरो, ये याद रखो। फिर नेगेटिव के लिए वन, इसमें याद रखने में कोई दिक्कत ही नहीं है, जब एक याद हो गई तो दूसरे में क्या दिक्कत है। ठीक है, अब देख लेते हैं आगे। अब क्या है, एग्जाम्पल में दे रखा है बारह। अब बारह को देखने देखना है तो पहले बारह का बाइनरी निकालना पड़ेगा। अब बारह को देखना है तो हमारे को पहले बारह का बाइनरी निकालना पड़ेगा। अब आपको बाइनरी निकालने में तो कोई दिक्कत है ही नहीं, मैंने बता दिया बारह क्या है, बारह क्या है, ये डेसिमल में है, डेसिमल में है तो डेसिमल के लिए हमने पढ़ रखा है भैया, अब तो इतनी बार ट्रिक बता दी। डेसिमल जहाँ पर भी आए तो आपको याद करना है दादा, दादा मतलब पुलिस वाले, पुलिस वाले क्या होते हैं, लंबे, लंबे से मतलब एल, एल से मतलब एल सी एम, सीधा एल सी एम ले लो, बारह को लिखो यहाँ, फिर एल सी एम किसका लेंगे, जिसमें हमारे को कन्वर्ट करना है, बाइनरी में करना है, तो टू करा, टू सिक्स जा ट्वेल्व बचा जीरो, टू थ्री जा सिक्स बचा जीरो, टू वन जा टू बचा वन। तो अब ये आ गया हमारा binary one one zero zero one one zero zero, ये लिख दिया हमने बाइनरी। अब बाकी के जो नंबर बचे होते हैं उसे हम जीरो से ही रिप्रेजेंट करते हैं, जीरो से लिख देते हैं। ठीक है गाइस, तो अब ये क्या है, आप देखिए अब ये लिखा है, फिर जो आगे के बचे होते हैं उसमें हम क्या कर देते हैं, जीरो फिल कर देते हैं, वो फिल मैंने आपको बता ही दिया ऊपर ही। तो अब क्या है, अब जीरो से फर्क नहीं पड़ता है इसलिए बचे हुए को जीरो से भर देते हैं हम। अब ये आगे देखते हैं, इन केस ऑफ नेगेटिव। अब नेगेटिव के केस में मैंने आपको बताया, नेगेटिव के केस में क्या आता है, वन आता है, और पॉजिटिव के केस में क्या आता है, जीरो आता है। तो अब ये नेगेटिव, अब आगे नेगेटिव नंबर है तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, सीधा सीधा हम अपना वही लिखेंगे, क्या लिखेंगे, बाइनरी में नंबर जो आ रहा है वो लिख दिया, ये बाइनरी में आ रहा है, और बाकी के नंबर हमने जीरो से भर दिए, मगर आगे नेगेटिव है, नेगेटिव है तो हमने क्या लगा दिया, वन। हमने पढ़ा ना कि नेगेटिव के लिए वन होता है और पॉजिटिव के लिए जीरो, मतलब इसमें प्लस होता है, ये यहाँ पर प्लस होता तो ये यहाँ पर जी वन की जगह क्या होता, जीरो होता। ठीक है गाइस, अब ये क्या है, अब आगे देखते हैं, आगे देख लेते हैं। अब जैसे कि ये माइनस इलेवन है, अब माइनस इलेवन है तो आपको सीधा क्या काम करना है, आपको काम करना है अपना, अपने को क्या काम करना है, अपने को सीधा समझना है ग्यारह, और ग्यारह का क्या लिख देना है, बाइनरी। ग्यारह का बाइनरी भी नहीं लिख पाओ तो पढ़ना बेकार है आपका, क्योंकि मैंने इतनी बार बता दिया। टू फाइव जा टेन, वन टू टू जा फोर, ये बचा वन, टू वन जा टू, ये जीरो बारी में तो one one जी one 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 zero one one, ये आ गया आपका बाइनरी। अब बचे हुए को भर दो जीरो से, मगर आपको देखना है आगे का साइन, आगे का साइन है नेगेटिव, नेगेटिव बोले तो वन आएगा, वन आएगा तो ये आ गया वन, ये लिख दिया one zero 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 one zero one one. ये क्या है, ये एट बिट का सेट है, मतलब ये किसके लिए है, वन बाइट के लिए। ठीक है गाइस, अब ये क्या है, ये वन क्या बता रहा है, क्योंकि नेगेटिव है, नेगेटिव है तो इसलिए आ रहा है वन। ठीक है, हो गया अपना काम, इतना बढ़िया से समझ में आ रहा होगा। अब ये मतलब जो ये पहली जो पहली हमारी बिट होती है ये बताती है हमारे को साइन के बारे में कि साइन क्या आएगा। ठीक है, और ये बाकी सारा जो होता है ये क्या होता है, मैग्नीट्यूड। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, इसको हम ये भी बोलते हैं साइन मैग्नीट्यूड Repersentation, कि इसमें साइन आता है कि पहले वाला साइन बताता है, फिर बाकी का मैग्नीट्यूड होता है, इसको ये रिप्रेजेंट करता है, तो इसको हम बोलते हैं साइन मैग्नीट्यूड Repersentation. ठीक है गाइस, अब ये देखते हैं आगे, आगे क्या है, ये साइन मैग्नीट्यूड Repersentation इसे हम यूज नहीं करते क्योंकि इसमें एक बिट साइन फिक्स हो जाता है, तो हमारे पास बची सात बिट, मतलब two to the power seven one twenty eight use नहीं कर सकते हम, जो है सारी बिट यूज़ नहीं कर सकते। पहली बिट तो फिक्स हो जाती है कि हमारी पहली बिट वन आएगी या जीरो आएगी, किसके लिए होगी, ये साइन बताएगी, ये फिक्स हो जाती है। तो हमारे को लिए ये ज़्यादा इफिशिएंट वे नहीं होता। दो वे होते हैं ना, मैंने आपको पहले बताया था कि दो वेज होते हैं किसके लिए, कि जब साइन के आगे कि, कि आपका नंबर के आगे प्लस है या माइनस है, तो दो वे होते हैं। ये फर्स्ट वे था साइन मैग्नीट्यूड Repersentation. इसमें क्या होता है, सबसे पहले साइन लिखा हुआ होता है। अब साइन में अब ये देखिए जीरो नेगेटिव, अब जीरो नेगेटिव का कोई मतलब नहीं होता, जीरो पॉजिटिव प्लस जीरो का भी मतलब नहीं होता कुछ।
ठीक है, तो इसके लिए कुछ नहीं होता, तो ये भी इसमें आता है, तो इसमें इसलिए भी ये हमारा क्या होता है। और देखो और मैथमेटिक्स मैथ्स में माइनस जीरो प्लस जीरो नाम की कोई चीज़ नहीं होती, इसलिए ये हमारा क्या है, ये हमारा मेथड यूज़फुल नहीं होता। अब हम इसलिए हम दूसरे वे में आते हैं और दूसरे वे को समझते हैं। तो ये आ गया हमारे पास सेकंड वे। सेकंड वे क्या है, टूज कॉम्प्लीमेंटेशन। Twos complementation, अब आप बोलोगे टूज कॉम्प्लीमेंटेशन क्या होता है, अभी पढ़ेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब क्या है, फर्स्ट पॉजिटिव नंबर को बाइनरी रिप्रेजेंटेशन। पॉजिटिव नंबर के लिए क्या करते हैं, इसमें सीधा सीधा काम करते हैं, पॉजिटिव नंबर के लिए बाइनरी रिप्रेजेंटेशन में लिख देते हैं और बाकी बची हुई डिजिट में जीरो लिख देते हैं। देखो ये लिखा वन जीरो वन वन, इसकी हमने बाइनरी निकालना अभी आपको सिखाया था, पीछे भी दिखाया है, सब कुछ कराया है, अच्छे से समझ रहे होंगे आप, सारी वीडियो को फॉलो कर रहे होंगे तो समझ आ रहा होगा। ये लिख दिया, सीधा सीधा हो गया इसका काम। अब ये क्या है, नेगेटिव नंबर के लिए क्या करेंगे हम, नेगेटिव नंबर के लिए यूज करेंगे हम टूज कॉम्प्लीमेंटेशन का। नेगेटिव नंबर में क्या होता है, टूज कॉम्प्लीमेंटेशन फॉर्म में स्टोर होता है। अब आता है सबसे बड़ा क्वेश्चन, तो यही आता है कि भैया टूज कॉम्प्लीमेंटेशन क्या होती है, what is two's complementation. Ones complementation, जो बाइनरी आया उसमें एक को जीरो से बदल दिया, मतलब अपोजिट कर दिया। जीरो आया तो वन कर दिया, वन आया तो जीरो कर दिया, उसका अपोजिट कर दिया, तो ये हो गया वंस कॉम्प्लीमेंट। आपने मैथ पढ़ी होगी तो मैथ में पढ़ा होगा कॉम्प्लीमेंट, ऐसे लिखते हैं ना, ये जैसे लिखा है हमने, कोई सा भी कुछ भी लिखा है हमने, जीरो का कॉम्प्लीमेंट है, जीरो का कॉम्प्लीमेंट मतलब वन, अपोजिट, उसका अपोजिट। अभी तो हमने कॉम्प्लीमेंट भी पढ़ा था पीछे, पीछे हमने कॉम्प्लीमेंट भी पढ़ा था, तो कॉम्प्लीमेंट में भी हमने देखा था कि कॉम्प्लीमेंट में क्या होता है, अपोजिट हो जाता है, कि मतलब कोई हाँ कह रहा है तो कोई बोलेगा ना, कोई बोल रहा है ना तो वो बोलेगा हाँ, मतलब क्या करना है, उसे अपोज करना है। तो ये किसका काम होता है हमारा, वंस कॉम्प्लीमेंट आया तो क्या करेगा, उसने लिखा जीरो तो वो बोलेगा वन, उसने बोला वन तो वो बोलेगा जीरो, मतलब बदल जाएगा। टूज कॉम्प्लीमेंटेशन, अब जो वंस कॉम्प्लीमेंटेशन आया उसके आगे प्लस वन और लगा दो, बस आ जाएगा आपका क्या, टूज कॉम्प्लीमेंटेशन। तो अब देखते हैं हम इसे एक एग्जाम्पल से।
ये एग्जाम्पल क्या है, इस एग्जाम्पल को देखते हैं। माइनस इलेवन। अब मैंने आपको बताया है ये टूज कॉम्प्लीमेंटेशन किसके लिए यूज होता है, नेगेटिव नंबर के लिए। पॉजिटिव नंबर के लिए तो आप सीधा बाइनरी निकालो और जितनी डिजिट बची है एक बिट बनाने के लिए, एक बाइट बनाने के लिए, सॉरी बिट तो होती है एट वन बाइट में, तो एक बाइट बनाने के लिए क्या जितनी आपकी क्या है, जितनी आपकी बिट आ गई, जितने आपकी वो आ गए नंबर्स, उसमें जितना क्या बचा है उस सब में क्या लिख दो, zero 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 in case of positive number. अब नेगेटिव नंबर में क्या करते हैं, नेगेटिव नंबर में हम सबसे पहले निकालते हैं टूज कॉम्प्लीमेंटेशन। अब टूज कॉम्प्लीमेंटेशन के लिए हमारे को पहले जाना होता है वंस कॉम्प्लीमेंटेशन में, then हम निकालते हैं टूज कॉम्प्लीमेंटेशन। तो अब देख लेते हैं इसे भी one by one, one by one चलाएंगे गन। तो वंस कॉम्प्लीमेंटेशन के लिए क्या करा हमने, वंस कॉम्प्लीमेंटेशन के लिए क्या करा हमने, इलेवन का हमने बाइनरी निकाला था। अब इतना भूल गए, इतनी याददाश्त कमजोर हो गई क्या। टू फाइव जा टेन बचा वन, टू टू जा फोर बचा वन, टू वन जा टू बचा जीरो। तो अब हमने लिख दिया इसे क्या, वन जीरो वन वन, यही था, यही था हमारा जो हमने अभी निकाला था। और बाकी डिजिट को हमने क्या करा था, जीरो से फिल कर दिया था। ठीक है गाइस, तो अब हमारे को क्या करना है, वंस कॉम्प्लीमेंटेशन में इसका क्या करना है, वन की जगह जीरो, जीरो की जगह वन, तो ये लिखा है वंस कॉम्प्लीमेंटेशन। तो आप देखो वन की जगह क्या आ गया जीरो, वन की जगह क्या आ गया जीरो, जीरो की जगह क्या आ गया वन, वन की जगह क्या आ गया जीरो, जीरो की जगह क्या आ गया वन, और जीरो की जगह क्या आ गया वन, फिर से जीरो की जगह क्या आ गया वन, फिर जीरो की जगह क्या आ गया वन। सारा हो गया अपोजिट। मैंने बोला हाँ बोले तो बोलेगा ना, कोई बोले ना तो वो बोलेगा तो हटाए इसे, ये है हाँ हाँ, मतलब ये क्या करेगा उल्टा कर देगा। जो भी बोलेगा हाँ तो बोलेगा ना। तो ये क्या करते हैं, ये अपोजिट करते हैं, मतलब इनको हर चीज़ का क्या करना है, अपोज करना है, ठीक है ना। तो अब ये अब टूज कॉम्प्लीमेंटेशन के लिए क्या पढ़ा, टूज कॉम्प्लीमेंटेशन के लिए हमने बताया कि जो वंस कॉम्प्लीमेंटेशन आए, वंस कॉम्प्लीमेंटेशन आए उसमें प्लस वन कर दो तो आपका टूज कॉम्प्लीमेंटेशन आ जाएगा। बस इतना सरल काम करना है आपको और आपका काम बन जाएगा। तो अब देख लेते हैं इसे भी।
अब ये देखिए ये आया हमारा, इसमें प्लस वन कर दिया, प्लस वन कर दिया तो हमारा कुछ चेंज नहीं हुआ, यहाँ पर एक वन ऐड हो गया और बाकी काम हो गया। तो मेमोरी में इस तरह स्टोर होगा। जो माइनस इलेवन है वो मेमोरी में किस तरह आएगा, इस तरह आएगा, one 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 zero one zero one, इस तरह से हमारा क्या आएगा, मेमोरी में स्टोर होगा। ठीक है गाइस, अब ये देख लेते हैं हम आगे आगे टूज कॉम्प्लीमेंटेशन डायरेक्ट फाइंड करें। डायरेक्ट फाइंड कैसे करेंगे? अब डायरेक्ट फाइंड करने के लिए कुछ नहीं करना आपको, डायरेक्ट फाइंड करना कौन सा टफ काम है। लास्ट के एक के, एक के लास्ट तक सेम रहेगा, उससे पहले वाला जीरो वन। ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है? जो भी आपकी बाइनरी लिखी है, जो भी आपकी बाइनरी में लिखा है वो वहाँ तक सेम रहेगा कि जहाँ तक वन आ रहा है, जहाँ तक लास्ट से जहाँ पर पहली बार वन पड़ रहा है वहाँ तक हमारा सेम काम रहेगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो सबसे पहले वन आ रहा है वहाँ तक हमारा काम सेम रहेगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो भी जीरो होगा उसे वन लिख देंगे, वन होगा जीरो लिख देंगे, अपोजिट कर देंगे और हमारा काम हो जाएगा। अब जैसे कि हम आपको ऊपर वाले एग्जाम्पल में ले जाते हैं, तो क्या था हमारा एग्जाम्पल, अब उसमें थोड़ा गौर करते हैं। कैसे गौर करेंगे, इलेवन का बाइनरी हमने निकाला था, टू फाइव जा टेन बचा वन, टू टू जा फोर बचा वन, टू वन जा टू बचा जीरो। तो हमारा बाइनरी आ गया था वन वन वो वन जीरो वन वन, ये आ गया था, यही आया था, तो यही आया था। तो अब हमने क्या करा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो गाइज हमने क्या करा कि अब इसमें आपको क्या करना है, डायरेक्ट करना है। तो डायरेक्ट करने के लिए आपको क्या करना है, लास्ट में जो सबसे पहला वन पड़ रहा है, लास्ट से सबसे पहला वन, ये कलर चेंज करो जब ज़्यादा समझ में आएगा, होता है कलर का फ़र्क पड़ता है, समझाने का नहीं, कलर का ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। अभी देखिए जैसे ये आ गया फर्स्ट, अभी ये वन क्या हो गया, कहाँ खा गया ये, ये इसमें ले आया मैं। अब ये देखो ये फर्स्ट वन पड़ रहा है, यहाँ तक हमारा सेम रहेगा। ये मतलब आप ये समझिए कि जहाँ पर पहला वन पड़ेगा वहाँ तक सेम रहेगा, उसके बाद क्या होगा, सारी चेंज हो जाएगी। ये वन का क्या हुआ, जीरो हो गया, देखो डायरेक्ट देखो जीरो का क्या हुआ, वन हो गया, जीरो का क्या हुआ, वो वन का क्या हुआ जीरो हो गया, जीरो को क्या हुआ वन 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 हो गया। सारे चेंज हो गए, लास्ट वाला एक बस चेंज हो गया। तो यही बताया उसमें कि डायरेक्ट फाइंड करना है तो लास्ट से जो पहला आपका वन पड़ रहा है उधर तक सेम रखो, उसके आगे का क्या करो चेंज करते रहो। क्या चेंज करते रहो, हाँ का ना, ना का हाँ, उल्टा करते रहो मतलब, ठीक है ना। तो यही बताया है उस एग्जाम्पल में। इसमें अब इसमें क्या करा, अब इसमें क्या करा, अब जैसे ये बाइनरी में कोड लिखा हुआ है तो बाइनरी में कोड लिखा है तो अब हमारे को इसका टूज कॉम्प्लीमेंटेशन निकालना है। तो हमने क्या करा, जो लास्ट में सबसे पहले वन पड़ रहा है वहाँ तक का हमने मामला सेम रख दिया, उसके पहले वाला, उससे पहले वाला जो मतलब स्टार्टिंग के सारे हैं इनको सबको हमने चेंज कर दिया। जीरो को वन, जीरो को वन, जीरो को वन, वन को जीरो, जीरो को वन, वन को जीरो लिख दिया है। अब इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद हमने सीधा वो कर दिया, इसको बोला वन, इसका double two, four, eight, sixteen, thirty two, sixty four, तो ऐसे ही हमने कर दिया। बस हमारा काम ये हो गया। तो अब क्या करें, अब देखते हैं हम आगे। आगे क्या है, how to directly find number from memory. कैसे हम निकालें नंबर मेमोरी से डायरेक्टली। इंपॉर्टेंट वर्ड रही है इसमें, डायरेक्टली। डायरेक्ट कैसे निकालें हम नंबर मेमोरी से। और write zero from number addition minus one, ठीक है guys, write zero from number addition minus one. अब कैसे है ये, अब आपको यहाँ से स्टार्ट करा आपने जीरो से लिखना, टू की power zero, one two three four five six seven, ये सब लिख दिया। अब इसमें जितने जीरो आ रहे हैं, जितने जीरो वाले आ रहे हैं वो सारे लिख दिए, मतलब ये तीन आ रहे हैं जीरो वाले, तो इन तीनों को हमने लिख दिया। इन तीनों को लिखने के बाद माइनस वन करा और क्या करा, फिर जो आया हमारा वही हमारा आंसर हो गया। ऐसे ही देखो जैसे ऊपर वाला था तो, तो ऊपर वाले में क्या करा, ये हमारा टू की पावर जीरो, टू की power one, two three four five, two की पावर फाइव और टू की पावर सिक्स, ये हो गए टू की पावर सेवन, ठीक है। तो अब हमने ये निकाला, अब डायरेक्ट हमने सॉल्व कर दिया इसे, सिंपल हमने ये करा है। और आप ऐसे निकालोगे ऐसे भी कोई दिक्कत नहीं है। हमने two four eight sixteen thirty two sixty four करा। आप जितने भी वन आ रहे हैं, वन वाले जितने भी आ रहे हैं इनको सबको ऐड करा, माइनस वन कर दिया, तो ये हमारा यहाँ पर ये भी आ गया, ठीक है।
तो अब आपको ये वाला बढ़िया लगा होगा, वैसे मेथड ये वाला बढ़िया लगा होगा। इसमें डायरेक्ट है, जितने जीरो आ रहे हैं उसमें क्या करा, उसका हमने जीरो से स्टार्ट करके वहाँ तक लिखा लास्ट तक, जितने जीरो वाले आ रहे हैं उन सब में माइनस माइनस कर दिया और माइनस वन लास्ट में कर दिया और हमारी वैल्यू आ गई। ठीक है गाइस, ठीक है ना, फिर बाद में मत बोलना कि कुछ नहीं आया। आप देखिए example example four bit memory representation then find value. अब फोर बिट का मेमोरी रिप्रेजेंटेशन करना है, अब उसके लिए आप वैल्यू निकालें। तो अब क्या है, इसको टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, ये तो चलता ही है लास्ट से, ठीक है। अब जितने हमारा क्या है, अब इसकी वैल्यू निकालनी है, वैल्यू निकालनी है तो वैल्यू निकालना हमारे लिए कौन सा बड़ा काम है। अब हमारे को पता है वैल्यू निकालनी है तो हमारे को क्या करना है, सीधा टू की पावर जीरो से लिखता चल जाना है लास्ट तक, ठीक है। और जहाँ पर भी हमारे को जीरो मिले उसी को हमारे को हीरो बना देना है, माइनस उस नंबर को लिखना है, ठीक है। और लास्ट में हमारे को माइनस वन कर देना है, बस हमारा काम हो गया कंप्लीट। तो इतना सा काम है और सारा आराम है। तो कलर देखो कोई अच्छा सा मिल जाए, देखते हैं, सही लग रहा है, ठीक है। टू की पावर वन, टू की पावर टू ये आ गया, तो ये माइनस टू की power two, two minus two की पावर वन, और लास्ट में माइनस वन करना नहीं भूलना, ठीक है। तो अब हमने इसे सॉल्व करा तो ये माइनस सेवन आंसर आ गया, हमारी वैल्यू आ गई। ये मेमोरी रिप्रेजेंटेशन में स्टार्टिंग से एक है इसलिए वैल्यू नेगेटिव आ रही है। ओके, मेमोरी रिप्रेजेंटेशन में स्टार्टिंग से एक है इसलिए वैल्यू नेगेटिव आ रही है। ये मतलब नहीं समझे क्या? अब हमने signed वाले में क्या पढ़ा था कि पहले हमने क्या पढ़ा था, signed मैग्नीट्यूड, यार ये कलर बेकार लग रहा है, signed मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंटेशन, कोई बढ़िया सा कलर, signed मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंटेशन जो हमने पढ़ा था उसमें पहले वाला क्या बताता था, साइन, तो इसमें क्या है वन आ रहा है, तो वन आ रहा है तो ये साइन बता रहा है कि नेगेटिव आएगा, जो हमारी वैल्यू होगी वो नेगेटिव होगी। तो नेगेटिव ही आ रही है, नहीं आ रही वैल्यू? आ रही है, नेगेटिव ही आ रही है, बोलो नेगेटिव आ रही है।
नेगेटिव आ रही है, तो इसलिए यहाँ वन है, उसमें ये हमारे दोनों कॉन्सेप्ट आ रहे हैं। ठीक है गाइस, अब ये देखिए, अब ये देखिए, देखो सबके आगे वन है, one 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 one, तो सबके आंसर्स के आगे भी देखिए माइनस है। ठीक है, तो हमारी वाली फर्स्ट वे जो था हमारा वो भी यहाँ पर यूज़ हो रहा है, नहीं हो रहा? हो रहा है, तभी तो पढ़ा था। ठीक है, तो अभी क्या है वन जीरो जीरो जीरो। अभी इसको कैसे करेंगे, वन टू की पावर जीरो को क्या बोलेंगे, वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर। ठीक है, तो वन टू फोर एट कितने हो गए, वन टू फोर एट, तो ये हो गया minus eight. One two four eight, ये हो गया यहाँ पर, ये माइनस वन कर दिया तो आ गया माइनस सेवन। ठीक है, वन टू फोर एट, अब ये टू यहाँ पर है तो ये इसको माइनस करेंगे ना, कैसे कर रहे हैं ये, क्या समझ में नहीं आ रहा, क्या क्या समझ में नहीं आ रहा, क्या समझ में नहीं आ रहा तो हम समझा देते हैं ना, टेंशन क्यों ले रहे हो। टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, इसकी वैल्यू बोले तो वन, इसकी वैल्यू बोले तो टू, इसकी बोले तो फोर, इसकी बोले तो फाइव। अब ये क्या है one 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 zero one one. ठीक है, तो हमने इसको कैसे लिखा, हमने इसे लिखा कि हमारा क्या हो जाए, सीधा सीधा काम हो जाए और अपना नाम हो जाए। अब जैसे ये है one zero one one, one zero one one है तो टू फोर ऐसा करके हमने लिखा और ये डायरेक्ट आ गई हमारी वैल्यू, ये भी हमारी डायरेक्ट आ गई, ये भी हमारी डायरेक्ट आ गई, ये भी डायरेक्ट आ गई, ये भी डायरेक्ट आ गई, ये भी डायरेक्ट आ गई। साइन का आपको पता ही चल गया आगे से। ठीक है, अब नोट, अब ये नोट लिख दीजिए, यदि एक के लिए वैल्यू निकालनी है तो दो की पावर उतनी जितनी एक है, जितने एक है उतनी दो की पावर और माइनस वन। अब जैसे ही ऐसे one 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 लिखा है, इसकी वैल्यू निकालनी है तो टू की पावर फोर, ये फोर वन है, फोर माइनस वन, ये आ गया फिफ्टीन हमारा आंसर। अब ये है फाइव वन है, वन लिखा हुआ है फाइव टाइम्स, तो हमारे को डायरेक्ट कैसे इसकी वैल्यू निकालनी है, हमारे को वैल्यू निकालनी है टू की पावर फाइव माइनस वन, ये आ गया हमारा थर्टी वन। अब ये देखिए नोट, अब ये नोट है तो इसमें क्या है, ये n minus one, ये जितने होते हैं ये n minus one होते हैं, ये पूरा n होता है तो एक यहाँ पर कम हो जाता है तो n minus one बचे, तो ये one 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 लिखा है। तो आपका सीधा आंसर क्या आ जाएगा, टू की power n minus one minus one, minus one कौन सा है, इस वाले को माइनस वन करा है। अब यहाँ पर वन लिखा है तो ये टू की power n minus one minus one, ये माइनस आएगा प्लस वन, ये सीधा सीधा हो गया। तो रेंज हमारी क्या हो गई, माइनस टू की power n minus one two, two की power n minus one minus of one, ये हो गई हमारी रेंज। ठीक है गाइज, I hope कि आपको समझ आया होगा। समझ आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। तो thank you for watching, have a nice day.